T twenty world cup 2024 एक बड़ा उलटफेर करने वाले साबित हो रहा है। पहले तो पाकिस्तान हारी थी यूएसए से, लेकिन अब सबसे बड़ा और एक उलटफेर हुआ है। अफगानिस्तान ने न्यूजीलैंड को काफ़ी ज़बरदस्त रोंदा है। जी हाँ दोस्तों, हराया नहीं कहूँगा, रोंदा है, क्योंकि जैसे कि मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले तो Afghanistan ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवर में एक सौ उनसठ रन बनाए, सिर्फ 6 विकेट खोकर, जिसमें गुरबाज ने छप्पन गेंदों में 80 रन बनाए, इब्राहिम जरदान ने 41 गेंदों में 44 रन बनाए, तो वही अजमतुल्लाह ने भी 13 गेंदों में 22 रन बनाए, जिसकी मदद से एक सौ उनसठ रन बनाने में Afghanistan कामयाब रही। जिसमें यहाँ पर अगर देखेंगे न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ टेड बोल्ट और मैट हेनरी ने दो-दो विकेट लिए, लेकिन मैट हेनरी की अगर इकोनॉमी मैं आपको दिखाऊँ तो 9.2 की इकोनॉमी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा मतलब अगर एक लॉकी फर्ग्यूसन को छोड़ दिया जाए तो कोई भी गेंदबाज विकेट भी नहीं ले पाया। तो इस तरह से यहाँ पर एक सौ उनसठ रन बने थे Afghanistan के, जिसके जवाब में न्यूजीलैंड की पूरी टीम, जी हाँ दोस्तों, न्यूजीलैंड की पूरी टीम 75 रन पर ही ऑल आउट हो गई है, जिसमें सबसे बड़ा स्कोर रहा जी फिलिप्स का, जिन्होंने 18 गेंदों में 18 रन बनाए। और उसके बाद सबसे बड़ा स्कोर रहा न्यूजीलैंड के जो तेज़ गेंदबाज मैट हेनरी का, जिन्होंने 17 गेंदों में प-, 12 रनों का स्कोर बनाया। और यहाँ पर इसके अलावा एक भी प्लेयर, अ, 10 का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाया और ये मैच न्यूजीलैंड काफ़ी बुरी तरह से हारी है, सिर्फ पिचहत्तर पर, पिचहत्तर रन पर ही ऑल आउट हो गई है और न्यूजीलैंड की टीम अब Afghanistan से हार चुकी है। अ, इससे पहले पाकिस्तान को यूएसए ने हराया था, आप सबको याद ही होगा सुपर ओवर में। और अब ये एक और बड़ा उलटफेर है, Afghanistan ने न्यूजीलैंड को हरा दिया है काफ़ी बड़े मार्जिन से। अगर बात करें न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, अ, फारूकी ने यहाँ पर 4 विकेटें ली, उसके अलावा मोहम्मद नबी ने भी 2 विकेटें ली और उसके अलावा रशीद खान ने भी यहाँ पर 4 विकेटें ली। यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त उलटफेर है और ये वर्ल्ड कप शायद बड़ी-बड़ी टीमों के लिए एक बुरा सपना, अ, लग रहा है, क्योंकि अगर इसी तरह से बड़ी-बड़ी टीमें हारती रही तो इनका मतलब सुपर एट में अगले, अ, स्टेज पर जाना थोड़ा मुश्किल होने वाला है, जिसकी वजह से यहाँ पर हमें काफ़ी कुछ नया देखने को मिल सकता है। तो आप सबकी इस पर स-, अ, क्या राय है ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही साथ, अ, दोस्तों वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।